मुदा को बनाने में ना तो मैंने मिल्क पाउडर का इस्तमाल किया है और ना ही माबा का इस्तमाल किया है तो चले स्टार्ट करते हैं आज के मुदा की रेस्पी मुदा के लिए सबसे पहले पैन में हम डाल रहे हैं घी तो यहां पर आपको दो से तीन चमच सुद्देशी घी का इस्तमाल करना है तो मैं यहां पर दो चमच घी डाल रही है अब हम इसमें डाल देते हैं एक कटोड़ी से कम रवा यानि कि सुजी और अब इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है लेकिन थोरा देर फ्राई करने के बाद हम इसमें एट करेंगे बेसन तो यहां पर हलका सा पहले हम इसे फ्राई कर लेते हैं तो फ्रेंज यह देखे सुजी के जो जाने हैं वह हलका सा फोलना है स्टार्ट हो चुका है तो अपको उतना ही डालना है जितना कि आपको सुझी डालना है तो यहाँ पर है करेंब स्काष्काइब 50 ग्राम मैने इस्तिमाल किया है और दोना चीजे मिला करके यहाँ पर हो गई है तो यहां पर दोनों ही चीजों को हमें अच्छे से फ्राइ कर लेना है यानि कि भून लेना है जब तक कि इसमें से घी जो है वो निकलना स्टार्ट नहीं हो जाता है तो यह देखिए दोनों ही चीजों को मैंने भुननाय स्टार्ट कर दिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें से जो घी है वो निकलनाय स्टार्ट हो चुका है लेकिन अभी हम इसे थोरा सा और भुनेंगे तभी जो इसका टेस्ट है वो बढ़िया आएगा हमारे मोदग का तो आप चाहें तो वहाँ पर चेक कर सकते हैं और एक न्यू मोदग है आज जो मैं आपनों के साथ एयर करने जा रही हूं सूजी और बेशन का मोदग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोदग की रेस्पी है और बहुत ही ज़्यादा इजी भी है तो आप इसे भी एक वार बना करके जरू ट्राइ कीजिए तो यह देखे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो गी है वहाँ यहां निकलना स्टार्ट हो चुका है तो अब हम यहाँ पर एड कर देते हैं चीनी तो चीनी यहाँ पर मैंने एक कटोरी से थोड़ी सी कम ली है लेकिन इतना हम इस्तमाल नहीं क 50 ग्राम यहाँ पर आपको चीनी एड करना है और आप चीनी को भी हलका सा हम पिघलने देते हैं तो यहाँ पर जो चीनी है वह हलकी सी पिघल चुकी है तो अब हम इसमें दूर एड करेंगे यहाँ पर आपको पानी का इस्तमाल नहीं करना है बलकि दूर का इस्तमाल करना है दन पती जी का परसाद बनाने के लिए तो आब दूर को यहाँ पे रहा हम mix करेंगे और लगतार इसे चलाते हुए यहाँ पर हम जो mix है उसको सुखा लेंगे तो friends यह देखे अब यहाँ पर आपको लगतार mix को चलाते रहना है ताकि यह या तो जम्मे भी नहीं और नीचे जो पेंदी है उसमें भी चिपके नहीं तो इसके लिए आपको यहाँ पर लगातार चलाते रहना है जब तक कि यह अच्छी तरीके से सूख रही जाती है तो इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे और इसे अच्छे से सुखाएंगे तब ही जो हमारा मोदक है वो बनने लायक होगा तो इसी तरीके से लगातावार चलाते रहें तो ये देखिए अब जो हमारा मीक्स है वो पुरी तरह से रेडिन हो चुका है मोदक के लिए जब ये मिक्स ठंडा होगा तो ये थोड़ा सा और गाणा हो जाएगा सक्त हो जाएगा उसके बाद ये मोदक बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट होगा तो इस स्टेज पर हम क तो अब जो हमारा मीक्स है वो हो चुका है ठंडा ये देखिए और आप देख सकते हैं कि अब अगर आप इसको कोई भी सेप देंगे तो ये आसानी से ले लेगा तो इसे अच्छे हैसे हम मिक्स कर लेते हैं ताकि जो भी चीजे इसमें एड किये हमने वो अच्छे से मिक्स हो जाए तो यह देखिए हमने मिक्स अच्छे से कर लिया है तो अब बनाना स्टार्ट करते हैं मोदग बेशन और सूजी के मिक्स को तिन भागों में बाट दिया है तो दो भाग मैंने छोटे रखे हैं और एक भाग थोड़ा ज्यादा रखा है मैंने तो यहां पर एक जनपती जी का परशाद है वह बहुत ही ब्यूटिफूल दिखे तो यहां पर अच्छे से हम ग्रीन कलर को मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए ग्रीन कलर जो है वो अच्छे से हो चुका है मिक्स तो अब सगन कर में आप कोई भी कलर एड़ कर सकते हैं लाल पीला या फिर कोई भी कलर जो आपके चाहँ हो वो कलर आप यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं तो यहां पर मैंने रेट कलर का इस्तमाल किया है बहुत ही ब्यूटिफुल लगेगा हमारा जो मोदक है वो देखने में तो रेट कलर को भी अवच्छे से हम मिक्स कर लेंगे देखें यहाँ पर हमारे जो तीनों कलर है वो अब रेडी हो चुके हैं तो यहाँ पर मैंने एक मोदक का मोल्ड यानि की साचा ले तो यहाँ पर घ्रीम क्लड लेंगे और उसके छोटा सा बॉल बनाएंगे इस तरीके से तो लमबा कट देंगे और यहाँ पर लगा देंगे हम इस तरीके से यहां पर हम रेट कलर लगाएंगे देखे इस तरीके से आपको लगाना है और फिर इन दोनों किनारों में आपको इस तरीके से ग्रीन कलर डालना है और इन दोनों किनारों पर आपको रेट कलर डालना है और अब जो प्लेन वाला मिक्स है वो आपको डालना है यहां पर इस तरीके से इसके उपार डाल देंगे अच्छे से डालनेंगे फुरा सब हम इसमें भी डाल देंगे प्लेन वाले को और अब हम मोदक के जो साचे हैं उसको बंद कर देंगे मोदक के साचे को तरह से इसके उपार डाल देती हूं कवर कर देना है इने रंगों को और इसके उपार अब हम मोदक के साचे को इस तरीके से अच्छे से प्रेस करेंगे और यह दिखे जो भी इस्ट्रा रंगा रहा है उसको हम हटा देंगे इसको हम अच्छे से दबा देंगे इस तरीके से आपको दबा दिना है बहुत ही कलरफूल जो मोदक है वो बन करके रेडी हो जाता है इस तरीके से कुछ प्लेन मोदक भी हम बनाएंगे और यह मैं आपको ओपन करके दिखाते हूं देख रहे हैं न कितना प्यारा लग रहा है देखने में यह देखिए यह देखिए कितना क्यूट लग रहा है न देखने में इसी तरीके से जितने भी आपको कलरफूल मोदक बनाने हैं उतने कलरफूल मोदक बना लीजे और जितने प्लेन मोदक बनाने हैं उतने प्लेन मोदक बना लीजे तो यहां पर मैं एक प्लेन मोदक बना करके दिखाते हूं तो प्लेन मोदक बनाने के लिए आपको साचे को आप इस तरीके से बंद कर लीजे और इसके अंदर मिक्स को आप डाले इस तरीके से, अच्छे से इसमें मिक्स जाना चाहिए, यह देखे, प्रेस करेंगे, तो हम हाडली प्रेस करेंगे, तभी जो मोदक के उपर डिजाइन है, वो उभर करके आता है, ओपिन कर यह, और यह देखिए, प्लेन मोदक यहाँ पर बन करके रेडि हो चुका है, इन दोनों कलर से अगर आप चाहिए, तो भी मोदक बना सकते हैं, या फिर दोनों कलर को मिला करके भी मोदक बना सकते हैं, या फिर रेड और प्लेन कलर को मिला करके मोदक बना सकते हैं, पर में सारे मोदक में रीकर लेती हूं मैं आपको दिखाती हूं कि हमारे maisuk भरत चुक है वो रेडी है मैंने यहां पे मुदक से सबसक्राइब कर ले अगर आप लोगोको मिरे ये वीडियो पसंद आ अ highlights करें ज़ी तो जिसे like करें यदा ज्याधा बुद्बाइ फिरिमी लिंग एक न्यू वीडियो के साथ